नमस्कार, मैं PRADYUMN TIWARI आप सभी के समक्ष उपस्थित हूँ। मित्रों, आज हम बात करेंगे कि वर्तमान में जो व्यापारिक स्थितियाँ चल रही हैं ये ठीक कब होंगी, ये कब सुधरेंगी अथवा लॉकडाउन कब खुलेगा। जाहिर सी बात है कि जब बाजार खुलेंगे, सारे संसाधन खुलेंगे, तभी व्यापारिक स्थितियाँ ठीक होंगी। मित्रों, वर्तमान में सूर्य, राहु, बुध और शुक्र एक साथ गोचर में संचरण कर रहे हैं और आज से ठीक एक सप्ताह बाद 25 मई को बुध वृषभ राशि में बक्री होंगे और जब बुध वृषभ राशि में बक्री होंगे तो व्यापारिक स्थितियां थोड़ी और खराब होंगी अथवा जैसी चल रही हैं वैसी ही चलती रहेंगी। उससे ठीक दो दिन बाद 27 मई को शुक्र वृषभ राशि को छोड़ करके मिथुन राशि में चले जाएंगे, यानी कि शुक्र राहु, सूर्य और बुध का साथ छोड़ करके मिथुन राशि में चले जाएंगे। तो शुक्र मिथुन राशि में जाएंगे, उससे बहुत ज़्यादा बदलाव नहीं होगा। उसके बाद में 2 जून को शुक्र आर्द्रा नक्षत्र में प्रवेश करेंगे। तो शुक्र जब 2 जून को आर्द्रा नक्षत्र में प्रवेश करेंगे तो अभी वर्तमान में जो जगह-जगह पर बारिश हो रही है वो बारिश बंद हो जाएगी। 2 जून को शुक्र वर्षा बंद कर देंगे। उसके बाद में ठीक एक दिन बाद 3 जून को बुध बकरी के साथ-साथ अस्त भी हो जाएंगे। तो जब बुध अस्त हो जाएंगे और बकरी भी रहेंगे तो बुध व्यापार के कारक हैं और बुध के अस्त होने से व्यापारिक स्थितियां और भी ज़्यादा खराब होंगी। उसके बाद में 15 जून को सूर्य भी बुध और राहु का साथ छोड़ करके मिथुन राशि में चले जाएंगे और 15 जून को जब सूर्य मिथुन राशि में जाएंगे तो स्थितियां धीरे-धीरे ठीक होनी शुरू होंगी। उसके बाद में ठीक एक दिन बाद 16 जून को बुध भी मार्गी हो जाएंगे और जब बुध मार्गी हो जाएंगे तो व्यापारिक स्थितियां और भी अच्छी होनी शुरू हो जाएंगी। उसके बाद में ठीक 3 दिन बाद 19 जून को गुरु कुंभ राशि में बकरी होंगे और जब गुरु बकरी होंगे तो गुरु आरोग्य प्रदायक बनेंगे, यानी कि वर्तमान में जो बीमारी महामारी चल रही है उसमें थोड़ी राहत मिलेगी। उसके बाद में 21 जून को बुध भी उदित हो जाएंगे, पूर्व दिशा में उदित होंगे। तो जब बुध उदित होंगे तो वर्षा फिर से प्रारंभ हो जाएगी, यानी कि 21 जून को वर्षा फिर से प्रारंभ हो जाएगी। 2 जून को वर्षा बंद होगी और 21 जून को फिर से प्रारंभ हो जाएगी कुछ क्षेत्रों में। उसके बाद में 4 जुलाई को बुध भी वृषभ राशि को यानी कि राहु का साथ छोड़ करके और मिथुन राशि में चले जाएंगे और मिथुन बुध की अपनी राशि है। तो बुध जब मिथुन राशि में जाएंगे तो वहाँ पर वो स्वराशि के होंगे, साथ में वहाँ पर सूर्य भी होंगे तो बुधादित्य योग बनाएंगे और वहाँ पर बुध भद्र महापुरुष योग भी बनाएंगे। तो जब बुध 4 जुलाई को मिथुन राशि में जाएंगे तो व्यापारिक स्थितियां अच्छी होनी शुरू हो जाएंगी और यहाँ से फिर जो संसाधन है या फिर लॉकडाउन वगैरह की स्थिति है वो सब स्थितियाँ ठीक होनी शुरू होंगी, धीरे धीरे फिर ठीक होंगी। मित्रों, आज के लिए बस इतना ही। आशा करता हूँ कि ये जानकारी आपके लिए सहायक होगी। नमस्कार।